Assalamu Alaikum friends, मैं हूं ज़ेब और आप देख रहे हैं Zaib food secrets. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ बहुत ही ज़्यादा एक यूनिक सी रेसिपी शेयर करने लगा हूं, जो हम chicken ki recipe बनाएंगे और बहुत ही ज़्यादा ये सिंपल है और बहुत ही ज़्यादा आप इसको आसानी से बना लेंगे। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए हैं तो इसको subscribe ज़रूर कर दें। चिकन की हमने चार स्टिक्स ली हैं, जिनमें अदरक लहसुन का पेस्ट और दो चम्मच हमने इसमें लेमन का जूस शामिल किया है। इसको अच्छे तरीके से हम मिक्स कर देंगे। चिकन की जो स्टिक्स हैं इनमें हमने डीप कट्स पहले ही लगा लिए थे। तो इसको आपने दस मिनट रेस्ट देनी है और रेस्ट देने के बाद आपने इसको एक पैन में इस तरह से शिफ्ट कर लेना है। तो शिफ्ट हमने कर लिया है। उसके बाद आपने इसमें जो है वो हाफ़ कप पानी शामिल करना है, ज़्यादा पानी शामिल नहीं करना। बिल्कुल लो से फ्लेम पर आपने इसको तकरीबन जो है वो बीस मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देना है। तो बीस मिनट के बाद जो चिकन है वो आपका बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका होगा और तकरीबन सेवेंटी से एट्टी परसेंट जो है ये पक चुका होगा। तो उसके बाद आपने एक अंडा ले लेना है और उसके साथ एक बॉल में मैदा ले लेना है। इसमें नमक शामिल करें आप और दड़ा मिर्च शामिल करें और इसके अलावा कुटी हुई लाल मिर्च शामिल करें। गरम मसाला भी आप इसमें शामिल कर सकते हैं। अगर ये आपने ज़्यादा या कम शामिल करने हैं तो वो आप अपनी मर्ज़ी से इसको ज़्यादा या कम शामिल कर सकते हैं। तो दोनों अंडे में भी और मैदे में भी आपने ये चीज़ें शामिल करनी है दोनों। उसके बाद आपने अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर लेना है। तो जो चिकन की स्टिक्स थी उनको ये वो ठंडी हो चुकी हैं, तो उसके उसके ऊपर हम ये जो हमने बैटर सा तैयार किया है इसके ऊपर अप्लाई करेंगे और उसके बाद हम इस पर मैदा लगा लेंगे। हमने इसके क्रम्स नहीं बनाने दोस्तों, क्रम्स अगर बनाने होते तो हमें इसको ज़्यादा, मैं पिछली वीडियोस में भी शेयर कर चुका हूँ, उसके लिए ज़्यादा एफर्ट लगती है, लेकिन हमने जस्ट इसकी कोटिंग ही करनी है इस तरीके से। आप देखें कितनी अच्छी कोटिंग इस पर हो चुकी है। तो अब हमने इसको फ्राई करना है। तो फ्राई आपने इसको डीप फ्राई नहीं करना, जस्ट आपने इसको थोड़े से ऑयल में ही फ्राई करना है, छः मिनट एक साइड को और फिर दूसरी साइड को भी छः मिनट के लिए। तो इसको भी आपने मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करना है। ये बहुत ही अच्छे जो हैं वो ये फ्राई हो जाएंगे। तो तकरीबन जो है वो हमारे बारह मिनट पूरे हो चुके हैं और हमने इसको अच्छे तरीके से फ्राई कर लिया है। तो फ्रेंड्स, हमने इसमें कोई भी ऐसी चीज़ शामिल नहीं की जो आपको घर में अवेलेबल ना हो और आपको बाज़ार से लाना पड़े। बिल्कुल सिंपल सी चीज़ें हमने इसमें ऐड की हैं जो आपको घर से मिल जाएं और आप इसको आसानी से घर में जो है वो तैयार कर सकते हैं। तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल है और आसानी से भी बन जाती है। तो ट्राई करने के बाद मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को ज़रूर subscribe कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़ नासिर।